के हम सब मंदिर जाएंगे भेट मया की जाएंगे मैया मेरी मुझ को है च्यारी करके आँ मैं वो सिंग समारी भोग मैया को लगाएंगे के माती भेट सुनाएंगे के हम सब मंदिर जाएंगे भेट मैया को जगाएंगे ओ मैया मेरी लाज बचाना मैया मेरी लाज बचाना सही राहत को हमें दिखाना फीस हम अपना जुकाएंगे के मात पे भेट चड़ाएंगे के हम सब मंदिर जाएंगे भेट मैया को जड़ाएंगे वो चरड़ों में तेरा मनो सर्पूरे खबता के अर माँ सर पूरे तमिसर्मा पे अर्मा भजने नित तेरे जाएंगे वेट हम मा को जड़ाएंगे जुमा पिरे मंदिर जाएंगे वेट हम तुझे ज़ाएंगे आज हम आपके सामने जैं मीजुक कैसिक के माध्यम से यह ऐसी औरत की कहानी सुनाने जा रहे हैं यानि औरत की जिन्दगी में श्राद दर्द के अलावा कुई चीज नहीं है तो आई यह कैसे कि दिल थाम कर दिल थाम कर सुनना सभी और यह किसा है गमगीन पर देखी ऐसी घटना तो है दिल अपना भर आया दिल अपना भर आया यह कैसा जूद का कर जितका आया दिल अपना भर आया यह कैसा जूद कर जितका आया एक नारी कितने दुख जहलती है एक पुत्र को जनम देती है और फिर वो भी नहीं रहती कोई और पालता है कैसे हो अपने ही बेटे हो अपना ही बेटा भुला फर्ज निभाना अपनी ही मा को ना पहचाना एक बेटे लिए एक बेटे को एक बेटे लिए एक बेटे को यम का दौर दिखाया यम का दारे दिखाया ये कैसा लूद का कर्द रुकाया जस्म देखे मर गई एक लाला की मैया वो विशुड गया था बहुत थोटा सा छैया वो दूद का कर्द चिताने को है मौत को गले लगाया मौत को गले लगाया ये कैसा लूद का कर्द चिताया मौत को गले लगाया ये कैसा लूद का कर्द चिताया एक बच्चे ने दूद का करद चिताने के लिए अपनी जिंदगी को परबाद कर दिया रही अपनी आत्म हस्तिया कर ली कि गूजर पुरी एक गाम बसो सुक धाम सुनावे भाई और नेक ध्यान लगाय के सुनी और ये किसा चित लाई अरे गूजर पुरी ये गाउं है उसी गाउं में अरे भूजर पुर में मित्र सुन एक जमीदार जी रहते थे अरे सब के काम में आते थे और सब से प्यार दो करते थे बहुत अच्छी आदस हुआ करती थी आनला गिर्राज कहते हैं अरे तीन महीना को एक ललता घर में बंचो प्यारा था अरे मात रुक में तासी आखों का हाई पो तो बच्चा सारा था जमीदार के यहाँ एक तीन महीने का बच्चा और था उनका अपना बच्चा और उनी के धर में अरे धर में नौत रानी थी जिसका चंपा सुन लो भैया खाना अरे धर में तिन वरे काम करे रुसाम पुझा पुची प्रहुताना अरे मेरी धीरे धीरे कथा आज वागे तुम बढ़े रही है मेरी धीरे धीरे कथा आज वागे तुम बढ़े रही है दोस्तों जमीदार के यहां एक नौकरानी रहा करती थी जिसका नाम था चंपावती चंपावती के तीन महीने पहले ही पती मर चुके थे बड़ी दुख में रहती थी कैसे हर बिनापती के चंपा दुखिया लेके नेक बात और बता दे कि जिस समय उनके पती मरे थे उस समय चंपावती गरव वस्था में थी हर बिनापती के चंपा दुखिया और भारी कस्टो ठाती थी बिनापती के चंपा दुखिया हुए तिन महले ही मरा खापत वो और निस दिन आज को बहा पी थी बिनापती के चंपा दुखिया अरे गडब बती थी जिस दम चंपा जिस दम पत सुरधाम गए हो रहने कोठी तूटी जोंपुरी ते गडबो सारे काम गए जों एक आत्मी जीर ही थी बेचारी की होगा मेरी केने लेखिया अरे होगा पूत्र मेरी कोख से प्रभु सेहत लगाती थी जुनाफती के जंपा दुखिया वारी कश्चो उठावती थी कहते हैं कि जिस समय सिसू पेट में जरब धारन करता है उस समय नारी को आराम करना थी है लेकिन चंपा की बिल्कुल चंपा दुकरी थीन की जोंगा अरे आराम करन के दिल थे भिर्वी चंपा काम वो करती थी और बली गरीब थी वो बेचारी मेहनत से नहीं डरती थी क्यां अरे सामु सवेरे कविता देखो अरे सामु सवेरे कविता देखो प्रवु से हेत लगाती थी मुना पती के चंपा दुकिया भारी कश्टू खाती थी जमीदार के हां जो वो नौकरानी रहा करती थी अर्व बेचारी बड़ी गरीब थी पती मर चुके थे पेट में गरब था लेकर घर की जो उनकी जमीदार की जो पतनी थी चंपा से बहुत ज्यादा प्यार करती थी एक नौकरानी नहीं अपने घर की सदस की तरह उनको रखा करती थी एक दिन एक दिन रात को हुगा क्या थोड़ा समय वीत गया थोड़ा समय वीतने के बाव अरे बादल लगर जी आज तो मेरे भाईया हाँ बादल गर जे आजो तो मेरे भाईया कोई घटा रही थी गहरा आई जी बादल गर जे आजो तो मेरे भाईया बादल गर जे आजो तो मेरे भाईया बादल गर जे आजो तो मेरे भाईया बादल कर जए आसमान पर चाली घटाएं घरी हुई है उसी समय चंपा के तीडा आबा उठ रही मेरे लाला चंपा के तीडा आबा उठ रही मेरे भैया वो रईये रुधन मचाई जी क्या से मचा रही है भाईया हाँ रोबे पठारे खावे आज तो वो मया हाँ रोबे पठारे खावे आज तो वो मया वाए मालक न रही समझाए जी हाँ क्या हुआ मीरज धर ले जिगर में मेरे प्यारी मालक न कहने लगी चंपा वती मीरज धर ले जिगर में मेरे प्यारी परी भाली करेंगे भज़वान जी मीरज धर ले जर ले जर ले जर ले जर ले भाली करें भज़वान जी अब देखिए ठ्रभू की लिला कैसे चली तो अरे चंपा रोए रही महला में मिरज भाया कोई आगे को गा में हाले जी माने जनमो है ये कूला ले जी जोड़ी तेरे तेरे बादमे में लईड़ा, कोने जनम हो है एकुला लगी जब उसने जान लिया कि में जीवत नहीं रहे पाऊंगी तो मालकिन को बलाया और उनकी गोदी में अपने पुत्र को दिया और आखों में आशु भरकर मालकिन से वो चमपावती क्या कहने लगी जा कहने लगी मेरे हाथ जोड़के कहती तुमसे रभू से पेसल जाती है मेरे बिटे को रखना सम्हाल के चमपाव समझाती है मेरे हाथ जोड़के कहती तुमसे प्रभू से पेसल जाती है मेरे बिटे को रखना सम्हाल के चमपाव समझाती है और कहने लगी है मेरे हाथ जोड़के कहाल के चमपाव सम्हाल के चमपाव सम्हाल के मैं बिटे कहती है इस बिटे को पाले न पाई इस बिटे को पाले न पाई बॉस निकला दिखाती है मेरे बिटे को रखना सबाले के चमपाग समझाती है मेरे बड़ दिनों के बाद गोद में आयो मेरो चैया है दूस लाला पाई अपना विच्डन हुआ ये दया में मेरे बड़ दिनों के बाद गोद में आयो मेरो चैया है दूस लाला पाई अपना विच्डन लागी गया एक दियां से अलग हो रही एक दियां से अलग हो रही देखो उतकी बारी है मेरे बटे को रखना समाल के चंपाब समझाती है मेरे बटे को रखना सम्हाल के चंपाब समझाती है मेरे बटे को रखना समझाती है लाड़ प्यार से रखना तुम कोई गल्टी करते जो भूल से उसको मापुल करना तुम है इस बटे को पाल लपाई मोत रंग दिखाती है मेरे बटे को रखना समझाती है आजोड के कह तिरे तुम से कहने लगी है मेरे बड़ दिनों के बाद गोद में आयो मारो चैया पूट पिलाना पाई अपना विच्ण लागे गया बड़ दिनों के बाद गोद में आयो मेरी चैया दूट पिलाना पाई रे अपना विच्ण लागे गया एक दिया से अलग हो रही देखो उसकी बारी है मेरे बटे को रखन सभाल के चंपाब सब जाती है अरे गम की घटिया बन कर नागन मेरी किसमत पर लेटी है उन्हें मिल गयारमा सारे बनी ये किसमत बेटी है गम की घटिया बन कर लेटी ये माता जाती स्वर्ग धाम को बैटे तुम्हें गवाती है हाद जोड़ के कहुए तुमसे मामत अमारी है जरे हाद जोड़ के कहते तुमसे प्रभू से पेस न जाती है मेरे बिटे को रखने न भाल के चंपा यूटम जाती है दोस्तो इस प्रकार से मा अपने छोटे से सिसु को छोड़ के मर जाती है चंपावती की जो नोकरानी थी उनकी जो मालकिर थी अपने बच्चे को ले लिया गोद में धीरे धीरे समय गुजर गया चंपावती का अंतिम संसकार होई चुका था एक दिन जमिदार जी ने कहा क्यों न हम अपने बच्चे की तरह इसका भी दावतः कराएं घर में नाच गीत कराएं, मंगल चार कराएं तो देखी घर में दावत बग़रा हुई और जैसा को बच्चे का जनम होता है वैसे हैं सारी रसमें अदा की गई तो कैसे खर में मंगर चार सखिया गाने लगी अरे आज तो बधाई वाजी रंग महल में खर में नाच गाने हो रहे हैं और है या गाई जा रहे हैं अरे जिटनिया में पलंग नवा में रंग महल में जिटनिया में पलंग नवाई वो कई साय मागे रंग महल में आज तो बधाई वाजी रंग महल में आज तो बधाई माजी रंग महल में ये नी छोड़ी नगवाओ करें देगे मुलोडा के अदम हो ठारे जोवाई आज तो बधाई माजी रंग महल में आज तो बधाई वाजी रंग महल में अर देवर आमे तीर चला में रंग महल में देर चलाई वो रुप्या माजी रंग महल में आज तो बधाई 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 माजी रंग महल में दोस्तों इस प्रकार से घर में बंदल चार हुए उस बच्चे का नाम लखन रखा गया जिससे कि जमीजार के लड़का था उसका नाम भरत था धीरे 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 समय गुजरा तो यह बच्चा कुछ बढ़ा हुगा यानि गलियों में खेलने लायक हुगा जब गलियों में खेलने लायक हुगा तो एक दिन यह बच्चा खेलते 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 घर से बहुत दूर चला गया और जब दूर चला गया तो रास्ते में खेलने लगा तब ही महाँ पर एक बढ़िया आई और कहने लगी कि बेटा ऐसा बेटा कहकर कि वो बढ़िया जब रोने लगी तो बच्चा बोला माता जी बात क्या है बात बताओ तो बढ़िया कहने लगी कि सुन बेटा मैं इसलिए रो रही हूँ हूँ बच्चपन में मेरे चाईया तो एचोड मरी है तेरी मैया हाँ बच्चपन में मेरे चाईया हाँ पिता जनम से पहले मर गए बिधी का खेल नेरा आला है जनम देत ही मैया मर गई सुन ले मेरे लाला है रहो कोई धिर नाई है दर रही हाँ तो एचोड मारी तेरी मैया तेरे मचे पल में मेरे चाईया तो एचोड मारी है तेरी मैया तेरी माल के नमे ओ लाखन तुझे को दोग पिलाया है खुद गिले में तोई माल के ने सूखे में तुझे तो लाया है प्रभो परकर में तेरी लाया तो एचोड मारी है तेरी मैया तेरे मचे पल में मेरे चाईया तो एचोड मारी है मेरे चाईया दोस्तो इस प्रकार से जब उस बुढ़िया ने इतनी बात कही तो लड़का भी रोने लगा बोला ये तो मेरे साथ बुरा हुआ लेकिन उस मा मैं तो वह मा देखी नहीं इसी माने मुझे इतना प्यार दिया है कि मुझे तो मालूमी ने में तो यही मेरी मा है अब वह उस बुढ़िया से बच्चा कहने लगा कि जिसमा ने मुझे को रखा है और हाई अपना बेटा बना करके अपना बेटा बना करके इस मा को मैं भी रख खूंगा इस गड़े कहार बनार करके कि अपने तरफ से कोई कमी नहीं होने दूंगा उनके बेटे से जादा उससे प्यार करना कि माता चाहे कुछ भी कहे और में हर दम उन्हें मनाऊंगा हर दम उन्हें मनाऊंगा में प्राडों को भी दे करके उस गूद कर जिसका बना दोस्तो इस प्रकार से वो बच्चा इतनी बात उस मा से कहकर के घर आता है तो देखा कि वो मालकिन जो थी कपड़े धो रही थी बच्चे ने कपड़े उनसे ले लिए और खुद धोने लगा मालकिन मुली बेटर तो ये क्या कर रहा है कुछ नहीं मा तुमारी सेवा किया करणगा कि अभी तेरी उमर नहीं है कि आतने नम्मल लग गया माल लेओ और अच्छे बेटर तो भही होते हैं जो माबाव की सेवा करते हैं अब धीरे धीरे समय गुजला दोनों बच्चे बड़े हो गए तो सबसे पहले जमीदार के लड़के की साधी हुई दुलहन घर में आई थोड़े दिल बतीत करने के बाद एक दिन मुमा बोली के बहु तुम्हारा ये देवर है इसको अच्छी तरह से रखना देखी अच्छी तरह तो बहुत दूर है आज कली बीवियां कुछ अलग होती है एक लोग गीत गाते हैं के पी हरते सीख आई मालकी के जैब हुए आज कालकी एक बार एक लड़का एक लड़की को देखने पहुचा हर लड़की अच्छी नहीं होती हर वहुँ ऐसी नहीं होती हुछ थोड़ी बहुत जब देखने पहुचा तो देंकि समदा लड़की के बात बता रहों को वर उस से बोगडा कर तुमसे ऍयुक्त दांस करना आता है लड़की बोली जब मैं दांस करेंगी तो खाना तेरा बाब बनाएगा तो लड़का महागे ए लड़की एसी लड़की अच्छी वा करती है लेकर आज क्या है के चोगता देवर पेलगवावे के चोगता देवर पेलगवावे और बालम पे वो पानी भरावे और ये तो पी हर से सीखियाई मालकी के जेब हुए आज कान की ये तो पी हर से सीखियाई मालकी के जेब हुए साथियों इनी में से जमीदार के लड़के की बहु थी अब देखिये होता क्या है कि जमीदार के लड़की की बहु थी एक दिन मा यानी मालकीन अपनी बहु से कहने लगी क्या कि मोई लगी रही भारी भूख करे बहु मेरी प्यारी ना थाना भाय तई यार रेके बहु थाई भाय अबारी महराज सुने जब सासू के ये बेन और गुस्तों में आके बोली वो अरत लाले लाले करने ओरी सासूरी है ओरी सासूरी है अब ही उमारे मेरी प्यारी है मोखे थान बनायो नाई जाए ओरी सासूरी अब ही उमारे मेरी प्यारी है दोस्तों विचार करें कि देखिए बहु कहती है कि अब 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 तो सास बोली कि बहु तुम्हें खाना क्यों नहीं आता अरे तुम्हारी इतनी उमर कोई खाना सिखाया नहीं घरबालों ने सास कही देती है ऐसी बाते लेकिल जब सास ने इतनी बात कही तो फ्रोज भाईया बहुत गल्त काम कर दिया उस बहु ने क्या कर गुसे में भर आई आरत और ना तिल में रहम विचारा है बाने आगे आ करके भाईया सासू के तमाचा आरा है दोस्तों आज अपनी सास के रोटी खाना बनाने के पीछे चाटा मार दिया और जो पती था उसका यानि जमिदार जी का लड़का तो कि खड़ा खड़ा देख रहा उसने यो नहीं घा गए तू क्या कर रही है तभी वहाँ पर छोटा वाला आया जो चंपा का लड़का था गोला भावी तुमने ये क्या कर दिया अरे मेरी मापर तुमने हाथ पादिया बत्तमी सरम नहीं आई तुमें और जैसे इतनी वाने कई तब भावी निका करो के लेके डंडा बामे मारो अरे लेके डंडा बामे मारो अरे खूल को बहने लगो को नारो अरे भाईया ऐसो सब्सक्राणों अब देखी जमीरार के लड़के की बहुने चंपावति के लड़के को भी मारा जब मारा और कहले लगी नौकराणी के लड़के उससे जवान लड़ाता है तो वो लड़का कहने लगा तुमसे किसमे कहा कि मैं नौकराणी का लड़का हूँ अरे मैं तो इन्ही मा का लड़का हूँ जमीदार जी का लड़का हूँ मां ने दोनों को संत कर दिया दोनों लग-alag हो गए जब अलग-alag हो गए तो देखिगे वो ओरस सोचने लगी कि कैसे भी करके इसको घर सेने निकाला जाय क्या करें क्या ना करें तो उसके दिल में एक पिचारा आया और अपने पती से कहने लगी देखो जी तुम्हारों भाईया बड़ा खतरनाग है हमारे सिंग में बड़ा खराव काम करो एक कहा करो अरे कि मत पूछो कहा करो सुनो कहा करो सुन लो बाला में कहानी के भाईया तेरा कर गयो से तारी तुम्हे लो बाला में कहानी के भाईया तेरा कर गयो से तारी और फ्रोज भाईया क्या के में लगी वो है राते मलेंगे में वो मेरे आयो जवरत जाने मों कुदवाया और क्या वाने करी खूब मन मानी के भाईया तेरा कर गयो से तारी तुम्हे लो बाला में कहानी के भाईया तेरा कर गयो से तारी ओ अंगिया बाले हमरे भाडे अंगिया बाले हमरे भाडे ज़ानी के अंदने कर चुना पिचारी यहां से जाने कि खानी के भाईया तेरा कर गो से तारी तुम्हे लो बाला में कहानी के भाईया तेरा कर गयो से तारी देखिए आज भरत पर उसने दोस्त लगा दिया तेरिया कि तुम्हारा भाईया हमसे बत्तमीजी कर गया है हमारा हाल बेहाल कर गया है उसे या तो इस घर से निकाल दो या फिर मुझे निकाल दो तो देखिए भरत से लखर कहने लगा हराम खोर तुझे सरम नहीं आती अपनी भावी पर बुरी निया चाल भी तूने बोला भाईया मैंने क्या काम किया है अब काम रहा ही कौन सा गया बागी करने को रात तु उसका पास पहुच गया असरम नहीं आई तुझे लखन कहने लगा भाईया मैंने ऐसा काम नहीं किया तभी मा आई और भोली कि बेटा ये कहीं ऐसी बाते कर सकता है तेरी बहु खराब है तो कहने लगा तुम चुप रहो मा तुम्हारी बज़े से तुझे लखन गन्दा काम ही कर गया तुम आसे कहने लगा कि मा तुम मेरे पीछे क्यों इंसे जगडा करती हो अरे कहने तुम उससे कह रहे हैं कोई बात नहीं है देखी आज लखन को दोनों मिया बीबी ले घर से धक्के देके निकाल दिया जब लखन चलने लगा तो रो रो करके उस मा से कहने लगा जिस मा ने उसको पाला था कैसे भाई अत्रोज के मैया आखरी विदा हो मैया आखरी विदा आज करेदे हमारी आखरी विदा मैया आखरी विदा ओ बचपन से मा तेनी पालों बड़ी मुसीबत धेली हे मा तुरे बड़े प्यार से हमें पाला मेरे तीजे बहुत मुसीबत धेली ओ ठोड़के जाता हूँ अब मैया तेरी ममता की हमेली ओ मैया आखरी विदा ओ जननी आखरी विदा आज करेते हमारी आखरी विदा मैया आखरी विदा मा तुरे मुझे जो प्यार दिया जो महपती ओ मा से भी बड़ करमा तुने हमको प्यार दिया था ओ मेरी मा ओ मा से भी बड़ करमा तुने हमको प्यार दिया था खुला बना कर इन बाहों का हर दुलार दिया था ओ मैया आखरी विदा ओ जननी आखरी विदा आज तरत हमारी आखरी विदा मेरी भावी भावी के पास पहुचा मा के पास से चलका भावी में तो जा रहा हूँ जैसा तो ने मेरे साथ किया वो सब ठीक है लेकिन मेरी मा को अच्छी तरा से रखना हूँ ओ भावी में तो जाता हूँ मेरी भावी मा से कुछ ना के है ना मैया भावी के संग मिलकर मा की सेवा करे ना ओ मैया आखरी दिना हावी आखरी दिना भाया आखरी दिना आज करते हमारी आखरी दिना दोस्तों आज इस पकार से मापी मांगकर अपनी भावी से घर से चला है और कहा कि भावी मेरी मा को संभाल के रखना पेर चूबर के घर से चला जाता है थोड़े दिन गुजरे जब थोड़े दिन गुजरे तो वो बहू घर में क्या हुरतंग बचाने लगी देखो सास की सेवा करना तो बहुत दूर फ्रोज भाई कैसे अरे बो सास उपहो कम चलावे अरे बात बात पे आँखे दिखावे अपनी सास को न खानो खिलावे अरे जो कच पह तो भाई धम कावे अरे भाईया बाते पेशन जावे सरमा क्या अब आगे गावे दोस्तो बार बार उसको सताने लगी धमकाने लगी एक दिन जब माने कहा कि बहु इतना हमें परिसान भी मत किया करो तुम हम भूके प्यासे रहते ही कम से कम खाना तो मांगी सकते ही आद देखिए उसका जो प्यारा बेटा था लखन वो घर पन नहीं है उसका अपना बेटा है वो उसकी बात नहीं कूछता एक दिन सास ने कुछ कहा तुछ हराम खुर को सरम नहीं आई और क्या हुआ चुटिया लीनी पकड हाले अब सुनो या गारी है लेके अपनी सास हाई जल नीचे डारी है चुटिया लीनी पकड हाले अब सुनो या गारी है लेके अपनी सास हाई जल नीचे डारी है जाहिन बाको मारे रही रेची जाहिन बाको मारे रही रोई रही दुखिया बेचारी रेची रोई रही दुखिया बेचारी मेरे उपर रा में उती बत कहती है डारी रोई रही दुखिया बेचारी मेरे उपर रा में उती बत कहती है डारी साथियो इस पकार से मा को मारा पीटा और देखिये आज उस मा को जिस मा ने जनम दिया था वो लड़का उसने भी कुछ नहीं किया देखता रहा खड़ा खड़ा मा को घर से निकाल दिया बेचारी मा सड़को फ़भीक मांग रही है और उधर से वो लखन बहुत पैसे वाला हो जाता है कमाता खाता रहता है जो चंपा करणगा था जो आता देख जैसे ही मा को देखता है बुला मा ये क्या बात है तो सारी घटना वो बताती है तो उस मा को घर लेकर आता और कहता एक भाईया तुम्हें भावी से कुछ नहीं कहा मेरी मा को मारा रहे तुम्हें सरम आनी चाहिए अब वो छोड़ा सोच रहा हो मनमे कि जो रड़म पकाएगो रात को देखी उसकी पतनी कहने लगी कि तुम्हें ऐसा कर जा अपनी महताई ये बात दे नरहें को आप मासो न बजाएगी अब हुआ यहों कि रात को जब मासोई तो वो हत्यारा बेटा उसका आज मारने को चला है लेकिन लखन देख रहाता ये सारा ड्रामा जैसे ही कटारी उसने उठाई मारने के लिए मा को तभी लखन आ गया और लखन के वो कटारी पेट में भुख जाती है लखन जमीर पर गिर सकता है और कैसे के मेरे दिल में रह गया अस अरे सुनो मेरी मैया अर तेरी सेवा करना ये पायो जी तेरो अचलिया ओ मेरी माम ने क्या दरूँ जी मेरे राम है मिले लाए अब ऐसी मैया हो जाता मा पूर्पूर हो जाता मा पूर्पूर खबर ली जो मेरी रगु रहिया दोस्तों देखिए आज चंपावत्ती के लड़के ने अपने दूद का करद चुका दिया मर गया बेचारा दूद का करद चुका के मर गया इधर में उस मा को उन्होंने फिर घर से निकाल दिया मेरी तो समझ में नहीं आती वक्तों यह हो क्या रहा है जमाने में एक बात मेरे दुमाग में आती है कहानी तो हमारी यही पर खतम है कि बच्चे ने दूद का करद चुका दिया लेकिन उससे पहले आज के युवाव के लिए मैं एक माता की तरफ से दू बाते कहूँगा कि ओलाद को मात पिता ने ओलाद को मात पिता ने हाई बड़े दुखों से पाला और बीबी की खातिर मातों बच्चे ने घर से दुद आलाद को मात पिता ने आई बड़े गुर्मों से पाला आगर वीबी की बातों में ये खुमा को धर सिविग्ला के जब होता जनम पोत्र का मापीडा में रोती है सूखे में सुलाए उसको खुदगीले में सोती है सजसे दूद मिलाया अपना वो बन गया विसीर साला आगर वीबी की बातों में एक मा को घर से निकाला ओलात को हाथ पिता दे आई बड़े गुखों से पाला वीबी की खातिर मा जो आई खर से आज निकाला दोस्तों ध्यान दे मा कितना हमारे लिए सोच ती हैं लेकिन बच्चे कुछें के जब दर्दु हुआ बेटे को मा बिलखो बिलख कर रोई कव मान वो उठे ये खाना यही सोच के माना सोई मा यही सोच कर रात बर नहीं सोई करना जाने मेरा लाल मेरा पुतर को मुझसे खाना मांग ले लेकिन… खोद रही अनहेरे में मा पेटे को तिया हो चाला आखर वी में विख लातों में एक मां खळ्स लुआला ओय व्लात को मां दुछाने नई पर बुकों से पाला आखर ऴी में शुश्टा में मां वां को ख़्स लुआला इसी किसा आपके हमारे किसा नहीं परक्ते होता है